फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे kanda poha. तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने दो cup मोटा वाला अब poha लिया है। आपको बहुत पतला यूज़ नहीं करना है, पतला मोटा वाला आपको यूज़ करना है। इसको हम बहुत अच्छे से पानी से दो से तीन बार अच्छे से क्लीन कर लेंगे। उसके बाद हम इसे पंद्रह मिनट के लिए अलग रख देंगे। यहाँ कढ़ाई को गैस पे डालेंगे। इसमें हम डालेंगे रिफाइंड ऑयल और इसमें अब हम डालेंगे mungfali वन फोर्थ cup. इसे हम लो हीट पे अच्छे से रेड होने तक फ्राई करेंगे। लो हीट पे ये बहुत अच्छे से फ्राई हो जाता है और क्रिस्पी हो जाता है। इसके बाद रेड होने के बाद निकाल लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे राई, इसमें डालेंगे जीरा और थोड़ा सा hing और हम इसे थोड़ा पका लेंगे। इसमें अब हम डालेंगे दो हरी मिर्च चॉप किया हुआ और थोड़ा सा हम करी पत्ता को चॉप करके लेंगे। एक दो मिनट पका लेंगे। उसके बाद एक बड़े साइज़ का प्याज को मैंने चॉप करके यूज़ किया है। दो से तीन मिनट हम इसे पकाएँगे और अब हम इसमें ऐड कर देंगे आलू। आलू को मैंने छिलके निकाल लिए हैं और आप देख सकते हैं मैंने लंबे लंबे कट किए हैं और मिक्स करेंगे। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। और फ्रेंड्स हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा चीनी, मिक्स करेंगे। फ्लेम फ्रेंड्स आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अब हम इसे ढक करके आलू को पूरी तरीके से पकने तक पकाएँगे। आलू हमारा हो गया है, आप बहुत आसानी से ये कट हो रहा है, यानी कि ये पूरी तरीके से पक चुका है। अब फ्रेंड्स हम इसमें ऐड कर देंगे poha और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स ये बहुत इंस्टेंट बन जाने वाला ब्रेकफास्ट है, आप फटाफट बना सकते हैं। इसे टिफिन में भी आप दे सकते हैं बच्चों को। और आप देख सकते हैं अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब हम इसमें फ्रेंड्स डाल देंगे थ्री टेबल स्पून जितना पानी। अच्छे से हम चारों तरफ़ घुमा के डालेंगे। फ्लेम को हम करेंगे मीडियम और इसे ढक करके मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट पकाएँगे। तीन मिनट के बाद फ्रेंड्स हम इसे खोलेंगे। आप देख सकते हैं हमारा poha खिला खिला बनेगा ये प्रोसेस करने से। अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें भुना हुआ mungfali ऐड कर देंगे, धनिया का पत्ता ऐड कर देंगे और बहुत अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे एक से दो मिनट। अब इसमें हम लास्ट में ऐड करेंगे आधा नींबू का रस, मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स अब आपका poha हो गया है तैयार। अब ये सर्व करने के लिए रेडी है। आपने देखा कितना आसान है बनाना। ये फटाफट हेल्दी रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिए और ट्राई करते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक करें, हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर टैप करें। धन्यवाद।